This video is just a demonstration है कि बेसिकली uh, जो मैनग्रोव है वो कैसे फंक्शंस करते हैं, ठीक है। द फंक्शंस ऑफ मैनग्रोव्स जो है वो इसमें दिखाया गया है कि जो मैनग्रोव्स हैं वो आ, क्या करते हैं, वो कहीं ना कहीं बचाते हैं हमें आ, जो भी पानी होता है या एक्सेस वाटर होता है ओशंस में, ठीक है। तो ये आज की जो हमारी न्यूज़ है वो इसी पे बेस्ड है, ठीक है। पहली जो न्यूज़ है it is regarding the why mangroves has got a budget push. आपको पता है कि यूनियन बजट, ठीक है, यूनियन बजट 2023-24 को क्या किया गया है, अनाउंस किया गया है by our finance minister Nirmala Sitharaman, ठीक है। तो इस बजट में मैनग्रोव को भी काफ़ी ज़्यादा कह दिया गया, पैसा प्रोवाइड किया गया, तो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि 500 साइंटिस्ट और जो एकेडमिक्स हैं उन्होंने स्लैम किया है censorship of the BBC documentary. आपको पता है कि जो बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री बनी थी प्राइम मिनिस्टर मोदी पे, तो उसको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था, उसको बैन किया गया, तो उसके रिगार्डिंग आर्टिकल है। थर्ड आर्टिकल है थर्ड थर्टीन जो है dead in the Chile forest fire official declaration, and the fourth one is the easing the albatross of the neck of the great Indian bustard, ठीक है। तो कुछ आर्टिकल्स हैं यहाँ पर हम बात करते हैं, ठीक है। पहला लिखा हुआ है कि why have the mangrove got a budget push, यानी जो मैनग्रोव्स हैं तो उसको, उसको क्या मिला है, उसको बजट पुश मिला हुआ है। तो क्यों, क्या सीन है इसका, थोड़ा सा बात करते हैं। जैसे मैंने आपको वीडियो दिखाया तो उस वीडियो में आपने देखा कि जो पानी है वो आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर जो पेड़ लगे होते हैं समुद्र के किनारे, ठीक है, वो क्या क्या है, वो मैनग्रोव्स होते हैं, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, अगर यहाँ पे कोई शहर है बड़ा सा, तो इस पेड़ों की वजह से क्या होता है, पानी ज़्यादा नहीं आ पाता यहाँ पर, और ये यहाँ पर जो एक्सेस वाटर है वो बच जाता है और यहाँ पर सेविंग हो जाती है, ठीक है। अब इसके रिगार्डिंग यहाँ पर कई सारी चीज़ें समझनी है इस आर्टिकल के रिगार्डिंग। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए व्हाट इज़ मिस्टी, ठीक। मिस्टी क्या है? MISTI is the mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes, ठीक है। तो ये बात हुई किसकी, मिस्टी की। मिस्टी क्या है? Mangrove initiative for the shoreline habitat and tangible income, ठीक है। तो ये एक इनिशिएटिव है मिस्टी। दूसरा आपको पता होना चाहिए कि जो भी कोस्टल रीजन में, ठीक है, जो भी कोस्टल रीजन में जो भी एक्वाकल्चर होता है, ठीक है, एक्वा कल्चर, एक्वाकल्चर का मतलब क्या होता है, जैसे फिशिंग हो गई, ठीक है, और भी बाकी सारी जो चीज़ें हो रही हैं, तो इसकी वजह से भी क्या होता है, इसकी वजह से भी जो मैनग्रोव का जो इकोसिस्टम है, ठीक है, मैनग्रोव का जो इकोसिस्टम है वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा हैम्पर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता रहनी चाहिए, ठीक। और उसके साथ साथ जो मिस्टी है, ठीक है, मिस्टी जो है उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा अंडर द टू स्कीम्स, यानी कि जो मिस्टी है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा under the two scheme. The first is the CAMPA scheme, ठीक, और second is the M G NREGA scheme, ठीक है, Mahatma Gandhi national employment guarantee scheme. और ये क्या है? This is the compensatory afforestation fund management and planning authority, ठीक है। ये क्या करती है? ये बेसिकली जो अथॉरिटी है ये क्या करती है? कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन करती है, ठीक है। कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है? कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन का मतलब होता है, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन का मतलब होता है कि आपने अगर एक जगह पर, अ, जो पेड़ काटे हैं उसकी जगह आप दूसरी जगह पर पेड़ उगाएँ, तो ये क्या हो गया? This is called the compensatory afforestation, ठीक है। और थोड़ी सी बात की जाए तो आपको पता होना चाहिए यहाँ से कि जैसे अगर एक परसेंट, ठीक है, अगर एक परसेंट, अ, जो भी मैनग्रोव्स हैं, ठीक है, जो मैनग्रोव्स बचे हुए हैं उसका अगर एक परसेंट भी लॉस होता है तो वो जो एक परसेंट मैनग्रोव लॉस है वो zero point two three giga, ठीक है, टन्स ऑफ सी ओ टू के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। तो ये आपको बताना चाहिए कि अगर remaining one percent of the mangrove का हम लॉस कर दें तो zero point two three giga ton of the C O two इतना इसका रिडक्शन होगा, ठीक है। यहाँ से चीज़ें पता होगी। दूसरी चीज़ अगर बात किया जाए कि, अ, आपको ये भी पता होना चाहिए कि, अ, जो इंडिया है, ठीक है, अ, एक और पॉइंट आपको यहाँ से पता होना चाहिए कि जो मैनग्रोव्स हैं, ठीक है, mangroves are estimated to hold up to, ठीक, four times the amount of CO2, ठीक, as any other ecosystem, as any other ecosystem, यानी कि किसी और इकोसिस्टम में जितना, अ, जितना भी किसी और इकोसिस्टम में जितना भी, अ, कार्बन डाइऑक्साइड को, अ, सिक्वेस्ट-, कार्बन डाइऑक्साइड का सिक्वेस्ट्रेशन किया किसी और अदर इकोसिस्टम ने, उसके कंपेयर में जो मैनग्रोव्स है उसने चार गुना, ठीक है, मैनग्रोव ने फोर टाइम्स ज़्यादा उसका सिक्वेस्ट्रेशन किया है। तो ये भी आपको चीज़ पता होनी चाहिए। उसके अलावा एक और पॉइंट है जो यहाँ पे मैं बताऊंगा कि India joined the Mangrove mangrove alliance for climate at twenty seventh session of conference of party. ठीक है, तो जो जो ट्वेंटी सेवन सेशन हुआ था conference of party that is COP twenty seven, ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था शर्म एल शेख में, जो कि कहाँ पे है? इजिप्ट में है। ठीक, तो वहाँ पर क्या हुआ था, जब ये वहाँ पर चीज़ हुई थी तो वहाँ पर भी इसकी बात की गई थी कि इंडिया ने क्या ज्वाइन किया था, इंडिया ने mangrove alliance for the climate को ज्वाइन किया था कॉप ट्वेंटी सेवन में। तो यहाँ से चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए। ठीक है, फिर अगर बात करें कि ये कहाँ पर इम्पोर्टेंट है, देखिए ये टॉपिक हमारे प्रीलिम्स में भी इन्वायरमेंट है, इंपॉर्टेंट है इन्वायरमेंट सेक्शन में, और उसके बाद तो जी एच जो थ्री है, ठीक है, उसके इन्वायरमेंट सेक्शन और डिजास्टर मैनेजमेंट सेक्शन में इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जो मैनग्रोव है ये क्या है, सॉल्ट टॉलरेंट प्लांट है। ठीक है, सॉल्ट टॉलरेंट प्लांट है, और इनकी जो लोकेशन है वो कहाँ मिलती है, इस यूजली जो भी ट्रॉपिकल और जो सब ट्रॉपिकल रीजन्स होता है, ठीक है, twenty fourth of north of and thirty eight degree of the south वहाँ मिलते हैं। दैट इज़ दी ये, ये क्या है, इंटर टाइडल जोन है। ठीक है, ये क्या है, इंटर टाइडल जोन है। ठीक है, तो यहाँ से ये चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए। दूसरी अगर और बात की जाए मैनग्रोव के बारे में, एक आपको जैसे जैसे मैंने बताया यहाँ पे इंटर टाइडल जोन, ठीक है, तो अगर इंटरटाइडल जोन की बात की जाए कि इंटरटाइडल जोन होते क्या हैं, तो यहाँ पर क्या होता है कि लैक ऑफ ऑक्सीजन होती है, हाई सैलिनिटी होती है, और उसके बाद डाई यूरिनल टाइड इनंडेशन क्या होता है, इसका मतलब क्या है कि जो टाइड्स हैं वो दिन में क्या आते हैं, दो बार आते हैं। डाई यूरिनल का मतलब होता है two times a day, two times a day, तो वो जो तूफान है यानी कि जो टाइड्स हैं वो दो बार आते हैं। ठीक है, और यहाँ पर क्या होता है कि जो चीज़ें होती हैं अपने आप को अडॉप्ट कर लेती हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये क्या है, सॉल्ट ग्लैंड है और उसके बाद लेंटाइसल्स ग्लैंड्स हैं। ठीक है, सॉल्ट ग्लैंड से क्या है बेसिकली जो सॉल्ट है वो निकल जाता है। ठीक है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना, ये स्टिल्ट रूट है, ये मैनग्रोव्स में मिलती हैं। ठीक है, ये सब सारी चीज़ें किसके बारे में है, मैनग्रोव एरिया के बारे में। ठीक है, और यहाँ पर ये क्या है, बट्रेस रूट है, बट्रेस रूट ऐसी होती हैं, स्टिल्ट रूट ऐसी होती हैं। ठीक है, फिर बात करें जाए, ये है न्यूमेटोफोर्स। न्यूमेटोफोर्स के कौन से प्लांट्स होते हैं जो ऑक्सीजन लेते हैं बेसिकली हवा से। ठीक है, और उसके बाद आते हैं विविपेरी। विविपेरी क्या होती है कि बेसिकली एक के ऊपर एक कहीं ना कहीं वो ग्रो कर रहा है, तो it is called the viviparous. ठीक है, और विविपेरी अगर विवी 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 पेरी अगर ये एनिमल्स के बारे में अगर बात किया जाए, ठीक है, तो उनके बारे में बात करते हैं जो क्या देते हैं, अंडे देते हैं। फिर बात करते हैं types of the mangroves. Mangroves होते कितने टाइप के हैं, तो पहले लिखा हुआ है ट्रू मैनग्रोव्स, ठीक है, यानी कि जहाँ पर क्या हो, जो मैनग्रोव होगा वो वुडी होगा। Occurrence in the mangrove ecosystem has adaptation, क्या होगा उसमें, अडेप्टेशन होगा, यानी कि स्टिल्ट रूट होंगी, जैसे मैंने दिखाया कई तरह की रूट्स हो सकती हैं, स्टिल्ट रूट है, बटरेस रूट है, न्यूमेटोफोर्स हैं, vivipary and the salt exclusion gland. Examples क्या हैं, एग्जाम्पल्स हैं आपका एविसीनिया और ऑफिशनलिस और उसके बाद राइजोफोरा। तो ये सारे क्या हैं, ये एग्जाम्पल्स हैं ट्रू मैनग्रोव से। फिर mangroves associate no higher salt tolerance, ठीक है, यानी कि ये क्या है, ये मैनग्रोव के साथ उगते हैं इसलिए ज़्यादा इनमें सॉल्ट टॉलरेंस नहीं होता है। और उसके बाद अडेप्टेशन की प्रॉब्लम होती है। एग्जाम्पल्स, ठीक है, एग्जाम्पल्स क्या दिए गए हैं, अलनजियम सॉल्वीफोलियम, ठीक है, और उसके बाद थैस्पीसिया। तो और उसके बाद इंडिया कंडीशन की बात की जाए तो इंडिया कंडीशन में जो ट्रू मैनग्रोव्स है उनकी संख्या कितनी है, फोर्टी टू लगभग है, और जो मैनग्रोव एसोसिएट है उनकी संख्या कितनी है, सिक्सटी एट है। ठीक, मैनग्रोव के डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो मैनग्रोव जो डिस्ट्रीब्यूटेड है वो इंडिया में near about five thousand square kilometre में डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है, जैसे कई सारे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं, जैसे अगर आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो आंध्र प्रदेश में दो सौ तेरह लगभग स्क्वायर किलोमीटर में क्या है, मॉडरेटली डेंस है। फिर उसके बाद ओपन मैनग्रोव्स है, टोटल कितना है, चार सौ पाँच। ठीक है, तो इस तरह से देखते हैं गुजरात में जो है मैनग्रोव की संख्या क्या है, मैनग्रोव का अमाउंट काफ़ी ज़्यादा है। फिर उसके बाद उससे भी ज़्यादा कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा क्या है, मैनग्रोव का एरिया है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सुंदरबन है। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ से पता होनी चाहिए। टोटल जो है वो है चार हज़ार नौ सौ बानवे। ठीक है, तो ये है basically Indian state of forest report जो दो हज़ार उन्नीस में आई थी उसके अकॉर्डिंग। फिर आगे बात करते हैं threat faced by the mangrove, कौन कौन सी जो प्रॉब्लम्स है वो मैनग्रोव को फेस करनी पड़ती है। तो first is the reclamation of the land for the agriculture. आपको बताया क्या कि जो मैनग्रोव होता है तो लोगों को क्या चाहिए, एग्रीकल्चर लैंड चाहिए। तो वहाँ वो क्या कर रहे हैं कि जो भी जो मैनग्रोव है, ठीक है, तो मैनग्रोव को हटाकर वहाँ पर क्या कर रहे हैं, एग्रीकल्चर कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास लैंड की कमी है, जिसकी वजह से क्या होता है, मैनग्रोव का लॉस हो रहा है। फिर उसके बाद एक्वाकल्चर और the fisheries in the coastal area, जो भी एक्वाकल्चर और फिशरीज होती है, ठीक है ना, जब वहाँ पकड़ने जाएंगे तो वहाँ पर भी एरिया खाली करना पड़ेगा, तो मैनग्रोव का लॉस हो रहा है। फिर cutting down of the mangrove for the timber, fodder and fuel, timber के लकड़ी के लिए, फॉडर, चारे, फ्यूल के लिए, और हम लोग मैनग्रोव को हटा रहे हैं, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। मैनग्रोव के फ़ायदे क्या हैं, ठीक है, मैनग्रोव्स को भाई क्या कहते हैं, मैनग्रोव्स को कहते हैं मैनग्रोव्स को कहते हैं लंग्स ऑफ द इकोसिस्टम, ठीक है, लंग्स ऑफ द इकोसिस्टम ये बोलते हैं क्या मैनग्रोव्स को। तो ये क्या है, कंबाइनिंग क्लाइमेट चेंज, ठीक है, ये क्या करते हैं मैनग्रोव जो है वो क्लाइमेट चेंज, चेंज से कॉम्बैक्ट करते हैं, करते हैं, लड़ते हैं। मैंने भी बताया कि पूरे वर्ल्ड में जो भी इकोसिस्टम है उससे चार गुना फोर टाइम्स ज़्यादा जो है वो कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन कौन करता है, कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन करता है मैनग्रोव। तो ये पता होना चाहिए। फिर मैंने बताया कि अगर पॉइंट, बेसिकली, अगर वन परसेंट मैनग्रोव का लॉस हो जाए, ठीक है, अगर वन परसेंट मैनग्रोव का लॉस हो रहा है तो, अ, जो ये मैनग्रोव का जो लॉस है वो point two three giga tons of C O two के इक्विवेलेंट है, ठीक। फिर उसके बाद state of the world mangroves report जो आई थी दो हज़ार बाईस, उसने बताया कि मैनग्रोव क्या है, four times of the carbon storing capacity compare to the other ecosystem. जैसे मैंने आपको बताया will help India become the carbon neutral by दो हज़ार सत्तर। दो हज़ार सत्तर तक इंडिया को क्या है ये, अ, कार्बन न्यूट्रल बनने में क्या करेगा, हेल्प करेगा। और reducing the effects of the cyclone, cyclone के इफेक्ट्स को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, कोस्टल इरोजन में हेल्प करेगा और, और बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करेगा। फिर मैंने भी बात की आपसे मिस्टी इनिशिएटिव की, ये क्या है, mangrove initiative for the shoreline habitat and tangible income, ठीक। फिर हम बात करते हैं कि mangrove seed plantation drive, mangrove seed plantation drive. फिर उसके बाद involve the MNREGA scheme and the CAMPA fund. मैंने बताया था कि जो मिस्टी है, ठीक है, उस मिस्टी के अंतर्गत, ओके, जो भी जो ये मिस्टी है, ठीक है, इस मिस्टी के अंतर्गत दो चीज़ें आएंगी, यानी कि जो स्कीम है ये इम्प्लीमेंट होगी अंडर दी कैंपा फंड और उसके बाद अंडर दी एम जी नरेगा, ठीक है। तो mangrove has a long gestational time, ये इशू है, ठीक है। मैनग्रोव भाई ऐसा थोड़ी ना कि मैनग्रोव आपने लगा दिया है एक, एक ही जगह, जैसे कैंपा फंड है, कैंपा फंड में क्या कर रहे हैं, कैंपा फंड में कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन से ऐसा तो नहीं मैनग्रोव एक ही दिन में उग जाएगा, बीस तीस साल लगेंगे उसको उगने में। तो ये क्या है, जो उसका जेस्टेशन पीरियड है वो काफ़ी लॉन्ग है। फिर इसके बाद सोल्यूशन क्या है, हम क्या करें कि educating and innovating the community, हमें uh, जो कम्युनिटी है लोगों को क्या करना पड़ेगा, एजुकेट करना पड़ेगा, इनोवेट करना पड़ेगा चीज़ों को। तो हम बात करते हैं नेक्स्ट इज़ द 500 साइंटिस्ट और जो एकेडमिक्स हैं, ठीक है, उनको स्लैम किया गया सेंसरशिप ऑफ द बीबीसी, ठीक है। ये क्या है भाई, इसको समझते हैं। देखिए सबसे पहले हम थोड़ी सी बात करें यहाँ पर कि सेंसरशिप क्या होती है, ठीक है। सेंसरशिप क्या होती है, सेंसरशिप का मतलब होता है प्रोहिबिशन। सेंसरशिप का मतलब क्या होता है, प्रोहिबिशन, ठीक है। तो prohibition of the circulation of the content and the harmful for the society और द एक्टिविटीज़, यानी कि कोई भी चीज़ अगर सोसाइटी के लिए अच्छी नहीं है तो हमने उसको सेंसरशिप कर दी। जैसे हमारे यहाँ जो एक बोर्ड है जिसका नाम है फिल्म सर्टिफिकेशन बोर्ड, ठीक है, लेकिन इस ये बोर्ड जो है वो इतना सेंसर मतलब इतनी चीज़ों को कट करता है फिल्म में, तो इसका नाम जो है ना सेंसर बोर्ड पड़ गया है, ठीक है, सेंसर बोर्ड पड़ गया है। तो इसी तरह जैसे सेंसरशिप कर क्यों रहे, जैसे कोई एडवर्टीजमेंट है वो नहीं सही लग रहा है या गवर्नमेंट की पॉलिसी या गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, ठीक है, तो क्या करेंगे, तो वहाँ पर सेंसरशिप कर देंगे, ठीक। दूसरी चीज़, अगर कोई भी फिल्म है, सीरीज़ है, तो वहाँ पर सेंसरशिप करेंगे, ठीक है। लिटरेचर में, स्पीच में, रिपोर्ट, डॉक्यूमेंट, मैगजीन, न्यूज़पेपर, कोई सॉन्ग है, म्यूज़िक है, ठीक है। ज़रूरत क्या है सेंसरशिप की? सर सेंसरशिप क्या करता है, ने, नेशनल सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करता है। आपको पता है कि बेसिकली कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी है, यानी जो नेशनल इंटरेस्ट है, उनके लिए वो ठीक नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, सेंसरशिप का सहारा लेना पड़ता है। Next is information about the airports, atomic powers station need to be safeguarded. कई बार इसको भी सेफ गार्ड करनी पड़ती है। फिर necessary to promote the social harmony, फिर उसके बाद can be use to prevent the chaos और डिस्कॉर्ड अमंग द पब्लिक. फिर protect the childrens from viewing the inappropriate content. हमें क्या लगानी पड़ती है, एज रिस्ट्रिक्शंस भी लगानी पड़ती है, you very well know about it. Next is can be use to contain the spread of the misinformation, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं किसके बारे में, सेंसरशिप के बारे में। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है censorship institute and the laws in India, press council of India, ठीक है। तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया ये भी क्या है, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया ये भी हमारी सेंसरशिप की बॉडी है, ठीक है। रेगुलेटरी ये क्या करती है, ये प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया जो भी प्रिंट मीडिया है, ठीक है, तो प्रिंट मीडिया के अंदर जो भी चीज़ें पब्लिश हो रही हैं उसका रेगुलेटरी फंक्शंस कौन देखती है, उसका रेगुलेटरी फंक्शन देखती है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, ठीक है। तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया जो भी पेपर मीडिया है, प्रिंट मीडिया, उसका भी रेगुलेटरी फंक्शन देखती है। फिर उसके बाद censor board of the film certification, अभी मैंने मैंने बताया कि censor board of film certification, इसको हमने सेंसर बोर्ड कह दिया है। ये central board of film certification है, लेकिन इसको हमने क्या कह दिया, इसको हमने सेंसर बोर्ड बोल दिया, क्योंकि चीज़ों को क्या करता है, सेंसर कर देता है। Grant censorship, censor certificate to the movies. IT act आया था, आईटी एक्ट के अंतर्गत हम लोग चीज़ों को क्या करते हैं, कर्टेल करते हैं। आईटी एक्ट भी यूज़ किया जा रहा है किसके लिए, सोशल मीडिया के कर्टेलमेंट के लिए, ठीक। आईटी एक्ट में कई सारे प्रावधान हैं, जैसे सिक्सटी सिक्स ए, ठीक है, सिक्सटी नाइन ए, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें, provision of the sixteen three of the I T rule section sixty nine A of the I T act, ठीक। तो ये सारी चीज़ हो गई। फिर बात करते हैं डिसएडवांटेज क्या आता है, goes against the provision of the article nine. जो भी आप सेंसरशिप कर रहे हो, ठीक है ना, जो भी रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हो, तो ये कहीं ना कहीं जो है वो आर्टिकल 19 यानी कि basically right to the freedom of speech and expression, तो इसके अंतर्गत जाता है, ठीक है। All the citizens have the right freedom of the speech and expression, इसके अगेंस्ट जाता है, ठीक है। और uh, बेसिकली ठीक है, तो ये क्या है, इसमें चिलिंग इफेक्ट भी आ सकता है, phenomena where the individual refrains from engaging free in expression of the running against the law. ठीक है, तो भाई ये चीज़ है कि फ्री एक्सप्रेशन नहीं कर पाएंगे तो ये प्रॉब्लम है। The next is the 13 day dead in the Chile forest fire official declare the state of the disaster. तो जो चिली में क्या फॉरेस्ट फायर की वजह से क्या कई लोगों की जान जा चुकी है। ठीक है, तो ये फॉरेस्ट फायर काफ़ी ट्रबलसम होती है। ठीक है, देखिए यहाँ पर कई सारे फॉरेस्ट फायर के एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं। ठीक है ना, ग्राउंड में फायर है, सरफेस फायर है, पूरे में लग गई है। तो फॉरेस्ट फायर ये क्या है, अनकंट्रोल बर्निंग होती है जो भी नेचुरल सेटिंग में होती है। ठीक है, और ये स्प्रेड करती है कंज्यूमिंग दी नेचुरल फ्यूल, जो भी नेचुरल फ्यूल से उससे चलती रहती है। ठीक है ना, ये लगती कैसी है, जैसे ऑक्सीजन फ्यूल से लग गई, ऑक्सीजन से लग गई, ठीक है ना, हीट सोर्स है कोई वहाँ से लग गई, या बिजली कड़की, पानी, हवा, यानी कि जो नेचुरल चीज़ें हैं वहाँ से लग सकती है। और मैन मेड कॉज क्या होते हैं, जैसे आप कैंप फायर जला रहे हो, सिगरेट जला रहे हो, फिर उसके बाद लैंड क्लियरेंस कर रहे हो एग्रीकल्चर के लिए, तो ये सारे कारण हो सकते हैं किसके लिए, फॉरेस्ट फायर के लिए। कंसिक्वेंसेस क्या है कि इसकी वजह से क्या होगा, ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन जो होगी वो हैम्पर हो जाएगा, वाटर सप्लाई प्रभावित होगी, नेचुरल रिसोर्सेज प्रॉपर्टी सबका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, एयर पोल्यूशन बढ़ेगा, सी ओ टू, सी ओ और जो भी फाइन पर्टिकुलेट मैटर्स हैं P M ten, P M two point five, ये सारी चीज़ें बढ़ेंगी। पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है, क्या इसका कोई पॉजिटिव एस्पेक्ट है? बिल्कुल है, ये रिमूव कर देगा लो ग्रोइंग बुशेस, जो भी छोटी छोटी जो घासें निकलती हैं उनको क्या कर देगा, ये धीरे धीरे ख़त्म कर देगा। तो ये चीज़ें यहाँ से पता रहनी चाहिए। फिर इसके बाद क्लियर करेगा डेब्रीज इन द फॉरेस्ट, जो भी फॉरेस्ट में डेब्री है उसको ख़त्म करेगा, ये सॉइल को नरिश भी करेगा, रिड्यूस करेगा कंपटीशन फॉर द न्यूट्रिशन। फिर इसके बाद मेजर्स क्या क्या लेने की ज़रूरत है, जैसे national action plan for the fire forest, ये बनाने की ज़रूरत है, national action plan for the forest fire बनाने की ज़रूरत है। फिर ताकि जो, जो भी इंफॉर्मेशन है उसको डिसेमिनेट किया जा सके, ठीक है, regarding the forest fire to the communities. Next is forest fire जो है prevention and the management scheme. हम क्या फॉरेस्ट फायर के लिए कोई भी प्रिवेंशन या मैनेजमेंट स्कीम ला रहे हैं to assist the state dealing with the forest fire. Next is easing an albatross off the neck of the great Indian bustard. ठीक है, तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के रिगार्डिंग ये आर्टिकल है, यहाँ पर बात समझेंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में। तो यहाँ पर देखिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पिक दी गई है। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में बताया गया है कि ये क्या है, it is the one of the heaviest flying bird and endemic to the Indian subcontinent. जो मेल है वो 122 सेंटीमीटर टॉल होता है और 111 से 15 किलो वेट का होता है। फीमेल 92 टू 10 सेंटीमीटर टॉल होती हैं और 4 से 7 केजी वेट की होती हैं। इनकी जो भी रिप्रोडक्टिव रेट होती है वो क्या होती है, काफ़ी स्लो होती है और जो मेट होते हैं वो क्या करते हैं, inflate gular pouch and attract the females.
फिर अगर आगे बात किया जाए कि हैबिटेट क्या है, इनका जो हैबिटेट है वो ओपन हैबिटेट होता है, ठीक, और उसके बाद शॉर्ट ग्रास लैंड, ठीक, रेन फेड एग्रीकल्चरल लैंड में ये रहते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ मिलता है? इंडिया में मिलता है और पाकिस्तान में मिलता है। 90% जो टोटल बर्ड्स हैं वो कहाँ पर है पूरे वर्ल्ड की? इंडिया में है, और इंडिया में भी कहाँ पर? थार डेजर्ट में, ठीक है। थार डेजर्ट कहाँ पे है? गुजरात, राजस्थान में है। फिर गुजरात, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश और कर्नाटका में भी मिलती हैं। थ्रेट क्या है? Collisions with the power lines and electrocutions. देखिए ये जो बड़े पावर लाइन से टकरा जाती हैं, जिसकी वजह से क्या हो जाता है? इलेक्ट्रोक्यूशंस हो जाता है, बिजली से टकरा कर इनकी क्या हो जाती है? मौत हो जाती है, विच इज़ वेरी टेरिबल। तो ये आपको यहाँ से पता रहना चाहिए। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें कि ये क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और साइट के अपेंडिक्स 1 में है, ठीक है। Included in the recovery programme integrated development of the wild habitat, ministry of environment forest and climate change. तो यहाँ से ये चीज़ आपको पता रहनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं budget outlay for the e courts will boost efficiency save C J I. तो जो भी ई कोर्ट्स के लिए, जो भी बजट एलोकेशन किया गया है, तो ये क्या करेगा? ये कोर्ट की, ई कोर्ट की इफिशियंसी को बढ़ाएगा। आपको पता है कई सारी जो हेयरिंग्स हैं, अब इस समय क्या है, कई सारी जो हेयरिंग्स हैं, ठीक है, वो जो हेयरिंग्स हैं वो कैसे चलती हैं? कई सारी जो हेयरिंग्स हैं वो ई कोर्ट के माध्यम से चलती हैं। गुजरात जो बना था, गुजरात जो बना था वो पहला स्टेट बना था जहाँ पर ई कोर्ट की हेयरिंग चल रही थी। तो ये भी आपको ये पता रहना चाहिए, ठीक। कोर्ट के बारे में बात किया जाए तो ये क्या है, ये एलिमिनेट करता है presence of the litigants and the lawyers in the court, ठीक। और उसके बाद ई कोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं। फिर ये adjudication of the case online, जो भी केसेस होते हैं उनको ऑनलाइन रिजॉल्व करता है, ठीक है ना, यानी कि जो भी स्पीडी ट्रायल है, ठीक है, स्पीडी ट्रायल को प्रमोट किया जाता है, ठीक। जो ई कोर्ट है, जो प्रोजेक्ट है, ये बेस्ड है national policy on the action plan for the implementation of the information and communication technology, यानी कि ये आईसीटी से, आईसीटी के पर बेस्ड है क्या, ई कोर्ट, ठीक, इन दी इंडियन जुडिशरी 2005 रिपोर्ट। इसका जो पैसा है वो आता है department of the justice, ministry of the law and justice के पास से, ठीक। उसके बाद बात करते हैं कि ई कोर्ट के फ़ायदे क्या हैं। ई कोर्ट के फ़ायदे क्या हैं कि ई कोर्ट के फ़ायदे की बात करें, लोगों के लिए क्या फ़ायदा है, एसेसिबिलिटी मिलेगी, आसान, आसानी से आप अपने केस को रजिस्टर कर सकोगे, ठीक है ना, रिडक्शन इन जस्टिस हो जाएगा, रिडक्शन इन जस्टिस। फिर उसके बाद ट्रांसपेरेंसी, रिसर्च, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। लॉयर्स के लिए क्या है, drafting better legal strategy, need no, no need for the regular updation, यानी कि आप सारी चीज़ें जो हैं वो ऑनलाइन ही देख सकते हैं। और दूसरी जो चीज़ें हैं बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएंगी, स्पीडी हो जाएंगी, क्या हो जाएंगी चीज़ें बहुत ज़्यादा स्पीडी हो जाएंगी। फिर बात करते हैं जजेस के बारे में। जजेस के लिए क्या हो जाएगा, जजेस के लिए जो केस होगा उसकी टैकलिंग ईजी हो जाएगी, इन्फॉर्मेशन डिसीजन ईजी हो जाएगा और एफिशिएंट जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को वो अडॉप्ट कर पाएंगे। इशू क्या है, अगर इशू की बात की जाए, ठीक है, तो इशू क्या है, इशू ये है कि ये क्या है, लो इंटरनेट पेनिट्रेशन, जो भी इंटरनेट का पेनिट्रेशन है वो क्या है, लो है, यानी कि हर जगह जो इंटरनेट है वो बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। फिर उसके बाद वल्नरेबिलिटी ऑफ द हैकिंग, आपको पता है जब भी कहीं पर भी ICT that is information communication technology या कोई भी जो आईटी सेक्टर है उसकी रिलेटेड अगर कोई भी, भी चीज़ बात की जाती है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं एक स्कैम की जो होती है वो, या हम बात करें अगर साइबर क्राइम, तो साइबर क्राइम की कहीं ना कहीं क्या होती है, एक प्रॉब्लम बनी रहती है। फिर उसके बाद लो डिजिटल लिटरेसी, अभी भी हमारे यहाँ पर जो गांव में बहुत ज़्यादा जो मोबाइल फ़ोन्स हैं, ठीक है, अभी उनकी अवेलेबिलिटी ही बहुत ज़्यादा नहीं है। हम फाइव जी की तो बात कर रहे हैं, पर अगर देखा जाए तो फोर जी ही बहुत जगह नहीं पहुँचा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं लो डिजिटल लिटरेसी में। वीक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, हमें अभी अपना जो भी डिजिटल इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। इवन दो अगर विलेज की बात की जाए तो विलेज में इंटरनेट का जो भी चीज़ें एक्सेस है वो क्या है, पहुंच गई हैं। जैसे अगर बात की जाए पीएम वानी सुना होगा आपने, ठीक है, तो पीएम वानी जो है, पीएम वानी के अंतर्गत भी इंटरनेट का जो भी एक्सेस है वो गांव में दिया गया है, ठीक है। फिर issues with the e court, ये सारे क्या है, ई कोर्ट के साथ इशू।